दोस्तों, स्वागत है आपका EXAMCLIX के ऑनलाइन पोर्टल में। इस वीडियो हम लोग देखने वाले हैं एक बहुत ही बेसिक टॉपिक samvidhan ke srot के बारे में। इससे लगभग एक नंबर का क्वेश्चन आपके हर एग्जाम में पूछ लिया जाता है, चाहे वो आपका रेलवे का एग्जाम जो चल रहा है करंट वाला वो हो, चाहे वो आपके SSC के एग्जाम्स हो, कोई भी एग्जाम हो तो उसमें एक क्वेश्चन आपको इस टॉपिक से देखने को मिल ही जाएगा। तो देखते हैं जल्दी से इस टॉपिक के बारे में। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि बताइए भारत के संविधान पर सबसे ज़्यादा प्रभाव किस अधिनियम का है। तो आपको आंसर देना है भारत के संविधान पर सबसे ज़्यादा प्रभाव है भारत शासन अधिनियम 1935 का। जो भारत शासन अधिनियम 1935 था उसके आधे से अधिक आर्टिकल्स को, यानी कि 50% से भी ज़्यादा आर्टिकल्स को संविधान में सीधे-सीधे सम्मिलित कर लिया गया है या उनमें थोड़ा बहुत संशोधन करके हमारे संविधान में शामिल कर लिया गया है। अब उसके बाद संविधान सभा के विशेषज्ञों ने, यानी कि जो संविधान सभा के सदस्य थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर और उनके साथी, उन लोगों ने बहुत सारे देशों के संविधान को अच्छे से स्टडी किया और उनसे जितनी भी अच्छी बातें मिल सकती थी उन सारी अच्छे आर्टिकल्स को अपने संविधान में शामिल किया। तो यहाँ पर हम लोग देखने वाले हैं जिनसे एग्जाम में क्वेश्चन आता है, ये मेन मेन 10 देश हैं जिनसे सबसे ज़्यादा बातें हमारे देश के संविधान में शामिल की गई हैं। तो देखते हैं जल्दी से हम लोग। सबसे पहले देखते हैं हम ब्रिटेन के बारे में। ब्रिटेन से क्या-क्या लिया गया है। तो ब्रिटेन से ली गई है संसदीय शासन प्रणाली और द्विसदनीय व्यवस्था, यानी कि जिस तरीके से ब्रिटेन में संसद में दो सदन होते हैं पार्लियामेंट में, एक होता है house of lords, house of commons, उसी तरीके से हमारे यहाँ राज्यसभा और लोकसभा होती है। इसके अलावा ब्रिटेन से ली गई है एकल नागरिकता। एकल नागरिकता का क्या मतलब होता है? एकल नागरिकता का मतलब होता है आप केवल भारत के नागरिक हैं, इससे फर्क नहीं पड़ता कि आप किस राज्य में रहते हैं, चाहे आप राजस्थान में रहें, हरियाणा में रहें या आंध्र प्रदेश में, आपकी जो नागरिकता है वो भारत की ही होगी। जबकि दोहरी नागरिकता में क्या होता है? दोहरी नागरिकता अमेरिका में लागू है। वहाँ पर होता क्या है कि व्यक्ति अमेरिका का तो नागरिक होता ही होता है, साथ साथ में उसके किसी राज्य का भी नागरिक होता है। मान लीजिए कैलिफोर्निया का है, वो नेब्रास्का का है या टेक्सास का है, तो वो इन राज्यों के साथ साथ अमेरिका का भी नागरिक होता है, तो वो होती है दोहरी नागरिकता। जबकि भारत में तो ऐसा नहीं है। भारत में एकल नागरिकता है और वो कहाँ से ली गई है? वो ली गई है ब्रिटेन से। इसके बाद दो चीज़ें और ब्रिटेन से मेन मेन ली गई हैं, वो क्या है? विधि का शासन और विधि निर्माण प्रक्रिया। विधि का शासन क्या होता है कि जो शासन है वो लॉ का ही चलेगा, मतलब कानून का ही शासन चलेगा। कोई व्यक्ति कितने भी बड़े पद पर बैठ जाए वो अपनी इच्छा के अनुसार शासन नहीं चला सकता, उसको शासन चलाना पड़ेगा नियमों के अनुसार जो पहले से निर्धारित किए गए हैं। तो इसी को कहते हैं विधि का शासन।
और जो विधि निर्माण प्रक्रिया है वो भी ब्रिटेन से ली गई है। विधि निर्माण प्रक्रिया कैसे? जैसे कि कोई कानून का सबसे पहले बिल पेश किया जाता है, वो राज्यसभा में जाता है, लोकसभा में जाता है, फिर उस पर राष्ट्रपति के सिग्नेचर होते हैं। तो ये होती है विधि निर्माण प्रक्रिया, तो ये भी ली गई है ब्रिटेन से। अब देखते हैं अमेरिका के संविधान से हम लोगों ने क्या क्या लिया है। अब एक चीज़ देखिए, अमेरिका में आपको पता होगा कि प्रधानमंत्री नाम का कोई पोस्ट नहीं होती है। वहाँ पर क्या होता है? वहाँ पर होता है राष्ट्रपति। जबकि ब्रिटेन में राष्ट्रपति नाम की कोई पोस्ट नहीं होती है, वहाँ पर होता है केवल प्रधानमंत्री। ऐसा क्यों? क्योंकि ये ब्रिटेन और अमेरिका का जो संविधान का स्ट्रक्चर है वो दोनों अलग अलग हैं। ब्रिटेन के जो संविधान का स्ट्रक्चर है वो है यूनिटरी यानी कि एकात्मक, और अमेरिका के संविधान का स्ट्रक्चर है फेडरल यानी कि संघीय। वैसे आप अगर यूनिटरी और फेडरल में अगर अच्छे से अंतर समझना चाहते हैं तो इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाया था लिखित और अलिखित संविधान वाला। अगर आप वो वाला वीडियो देखेंगे तो आपको यूनिटरी और फेडरल में बहुत अच्छे से अंतर समझ में आ जाएगा। फिर भी मैं यहाँ बता देता हूँ थोड़ा सा शॉर्ट में। देखिए, जो फेडरल कंट्रीज़ होती हैं उनमें राज्य पावरफुल होते हैं, जबकि यूनिटरी कंट्रीज़ में राज्य नाम की कोई चीज़ होती ही नहीं है। वहाँ पर मतलब जगह तो रहती है, राज्यों के नाम तो रहते हैं, लेकिन उनको अधिकार नहीं मिले रहते हैं। वहाँ पर केवल केंद्र की चलती होती है। तो ये हो गया मेन मेन यूनिटरी और फेडरल में अंतर। अब देखते हैं अमेरिका के संविधान से क्या लिया गया है। अमेरिका के संविधान से सबसे पहले तो मूल अधिकार आपको याद रखना है। इसके अलावा अमेरिका के संविधान से राष्ट्रपति पर महाभियोग की प्रक्रिया ली गई है। राष्ट्रपति बहुत पावरफुल होता है तो वो अपनी मनमानी ना करने लगे, उसको हटाने की जो प्रोसेस है वो अमेरिका से ली गई है। और अमेरिका से स्वतंत्र न्यायपालिका और न्यायिक पुनर्विलोकन का सिद्धांत भी लिया गया है। न्यायिक पुनर्विलोकन का मतलब होता है अपने दिए गए निर्णय पर फिर से विचार करना और अपने निर्णय को पलट देना। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है, मान लीजिए किसी केस से जुड़ा हुआ कोई ऐसा सबूत सामने आ जाए जिसको देखते हुए साफ-साफ पता चल रहा हो कि दिया हुआ निर्णय है वो गलत है, तो ऐसी स्थिति में जो सुप्रीम कोर्ट होता है न्यायिक पुनर्वलोकन के थ्रू अपने निर्णय को पलट देता है। और स्वतंत्र न्यायपालिका का मतलब होता है कि न्यायपालिका के काम में कार्यपालिका और व्यवस्थापिका टांग नहीं अड़ाएगी, ना ही जजेस से ये पूछा जाएगा कि आपने ऐसा निर्णय क्यों लिया, उनसे कुछ नहीं पूछा जाएगा। एक चीज़ और आपको याद रखनी है, अमेरिका के संविधान से उपराष्ट्रपति का भी पद लिया गया है, क्योंकि अमेरिका में राष्ट्रपति के बाद सबसे ज़्यादा पावरफुल कौन होता है? वो होता है उपराष्ट्रपति। और अमेरिका से उपराष्ट्रपति का भी पद लिया गया है। अब आपसे कहा जाए कि भारत में कैसी शासन प्रणाली है, संघीय है या एकात्मक, तो आप कहेंगे भारत की जो शासन प्रणाली है वो इन दोनों का मिला जुला रूप है, यानी कि यूनिटरी प्लस फेडरल। फिर क्वेश्चन ये आता है, अगर भारत दोनों का मिला जुला रूप है तो इसने यूनिटरी तो ले लिया ब्रिटेन से, तो क्या फेडरल सिस्टम अमेरिका से लिया है फिर? तो आप आंसर देंगे नहीं, फेडरल सिस्टम इसने अमेरिका से ना लेकर कनाडा से लिया है। ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है और एग्जाम में बार बार रिपीट करके पूछा जाता है और उसमें अमेरिका आपको पहले ऑप्शन में दिया रहता है आपको कंफ्यूज करने के लिए। तो इसका आंसर आपको अमेरिका टिक नहीं करना है। जो संघीय शासन प्रणाली है फेडरल सिस्टम, वो कनाडा से लिया है भारत ने। और जो अवशिष्ट शक्तियां हैं वो भी कनाडा से ली हैं। अवशिष्ट शक्तियों का मतलब होता है जो शक्तियां ना तो केंद्र सूची में, न राज्य सूची में, ना ही समवर्ती सूची में बताई गई हों, उन्हें बताया जाता है अवशिष्ट सूची में, मतलब अवशिष्ट शक्तियों की सूची में। इन पर कानून बनाने के अधिकार केवल संसद को प्राप्त होता है। और साथ साथ संघ और राज्यों में शक्तियों का विभाजन भी कनाडा के संविधान में बताया गया है। क्योंकि आपने कनाडा से संघवाद तो ले लिया, मतलब राज्यों को भी आप पावर दे रहे हैं, तो किस तरीके से दे रहे हैं, ये लिया गया है कनाडा के संविधान से, संघ एवं राज्य में शक्तियों का विभाजन। अब बात करते हैं ऑस्ट्रेलिया से क्या लिया गया है। तो ऑस्ट्रेलिया से सबसे पहले आपको याद रखना है समवर्ती सूची ली गई है, केंद्र राज्य संबंध भी ऑस्ट्रेलिया से लिए गए हैं, और एक चीज़ और ऑस्ट्रेलिया से ली गई है, वो है दोनों सदनों की संयुक्त बैठक। मतलब जब दोनों सदनों में सहमति नहीं बन रही हो तो राष्ट्रपति संयुक्त बैठक बुलाता है, वो लिया गया है ऑस्ट्रेलिया के संविधान से। और आयरलैंड के संविधान से तो लगभग हर परीक्षा में पूछा जाता है क्या लिया गया है, बहुत सिंपल है, नीति निर्देशक सिद्धांत लिए गए हैं। और राज्यसभा में 12 सदस्यों का जो मनोनयन होता है कला साहित्य विज्ञान के क्षेत्र से, वो भी आयरलैंड के संविधान से लिया गया है। दक्षिण अफ्रीका के संविधान से लिया गया है संविधान संशोधन। फ्रांस के संविधान से लिया गया है गणतंत्र शासन प्रणाली। गणतंत्र का मतलब होता है किसी भी पद का अनुवांशिक ना होना। क्या मतलब है इसका? इसका मतलब है कि राजा का बेटा राजा नहीं होगा, यही कहलाता है गणतंत्र यानी कि डेमोक्रेसी। और फ्रांस के संविधान से क्या लिया गया है? फ्रांस के संविधान से लिया गया है स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व का सिद्धांत। ये जो नारा है फ्रांस की क्रांति हुई थी जो सत्रह सौ नवासी में, उसमें दिया गया था, तो वहीं से हमने इसको उठाया है अपने संविधान में। फिर बात करते हैं जर्मनी की। तो जर्मनी में आप जानते ही हैं द्वितीय विश्व युद्ध के समय किस तरीके से जर्मनी ने पोलैंड पर आक्रमण करके आफत खड़ी कर दी थी। तो यहाँ से लिए गए हैं आपातकालीन प्रावधान और रूस के संविधान से मूल कर्तव्य। और आपको अंतिम याद रखना है जापान से क्या लिया गया है, जापान से ली गई है विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया। तो यहाँ पर मैंने आपको संविधान के सारे स्रोत बता दिए हैं। अब एक और छोटा सा बचा है जो एग्जाम में पूछा जाता है, वो क्या है? वित्तीय आपात कहाँ से लिया गया है? तो वित्तीय आपात लिया गया है अमेरिका से। तो अमेरिका का जो डॉलर होता है वो सबसे ज़्यादा पावरफुल होता है, उसकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है विदेशी व्यापार के लिए। तो आप इससे अमेरिका से रिलेट करके भी इसको याद रख सकते हैं कि वित्तीय आपात आ जाएगा अगर हमारे पास अमेरिका का डॉलर ज़्यादा मात्रा में नहीं होगा। तो फ्रेंड्स मैंने आपको सारे बता दिए हैं। अब इसके अलावा कोई भी आपसे संविधान का स्रोत इससे बाहर नहीं पूछा जाएगा। मैंने इस वीडियो को इस तरीके से सेट किया है कि आप एक दो बार इसको रिवाइज करेंगे तो आपको आसानी से याद हो जाएंगी सारी चीज़ें।
तो फ्रेंड्स, वीडियो आपको कैसा लगा? वीडियो अच्छा लगा हो तो उसको लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर करिए और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। अब हम लोग मिलेंगे ऐसे ही किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।